Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope बढ़िया होंगे। आज मैं आप सभी से शकरकंद की खीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि फटाफट बन जाता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। स्वीट पोटैटो को आप किस नाम से जानते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यूपी में इसे गंजी भी कहते हैं। जिसको मीठा पसंद है उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और बच्चों को तो खास करके बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और स्वीट पोटैटो खाने के फ़ायदे तो बहुत ही ज़्यादा हैं। स्वीट पोटैटो का हलवा भी बना सकते हैं या स्वीट पोटैटो को बॉयल करके नमक से भी खा सकते हैं। तो सबसे पहले स्वीट पोटैटो को हमने बॉयल कर लिया है। यहाँ पे हमने स्वीट पोटैटो हाफ के जी के करीब लिया है। स्वीट पोटैटो को टू विसल आने तक प्रेशर कुकर में हम बॉयल करेंगे। फिर इसके बाद इसका स्किन निकाल के हम ले लेंगे। स्वीट पोटैटो को हमने काफ़ी देर तक बॉयल करके रखा है, इसीलिए थोड़ा काला लग रहा है। तो खीर बनाने के लिए सबसे पहले हमें घी लेना है और कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिया है, किशमिश लिया है, बादाम, काजू, पिस्ता। आप अपने चॉइस के अनुसार ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और यहाँ पे हमने इलायची ले ली है जिसका पाउडर बना के खीर में डालेंगे। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अब सबसे पहले काजू और बादाम और पिस्ता को हम क्रश कर लेते हैं। ये हमने ड्राई फ्रूट्स कटर ले लिया है, इसी में काजू, पिस्ता और बादाम हम डाल देंगे और अब अच्छे से ड्राई फ्रूट्स हमारा क्रश हो जाएगा। ये देखिए कितने इजी तरीके से हमारा ड्राई फ्रूट कट हो गया है, ना कहीं इधर उधर गिरता है और ना ही इसमें मेहनत लगती है। तो अब इसी तरीके से सारा ड्राई फ्रूट्स हम अपना कट कर लेंगे। चलिए अब फटाफट हम खीर बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी है और अब कढ़ाई में थ्री स्पून घी डाल देंगे। वैसे तो स्वीट पोटैटो का खीर जो है ज़्यादा घी में बनता है, लेकिन यहाँ पे हम थ्री स्पून में ही बनाएंगे। अगर आप और घी डालना चाहते हैं तो बेशक डाल सकते हैं। अब घी हमारा गर्म हो चुका है, पूरा हम स्वीट पोटैटो इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे। और अब पोटैटो मैशर की मदद से हम सारा स्वीट पोटैटो मैश कर लेंगे। अगर आप चाहें तो पहले मैश करके तब भूनें। आप अपनी हाथों की मदद से स्वीट पोटैटो को अच्छे से मैश कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे channel kitchen lab with Anamika को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अब स्वीट पोटैटो हमारा अच्छे से मैश हो चुका है और अब पोटैटो मैशर को हम हटा देंगे और अब करछी की मदद से अच्छे से इसे हम चला लेंगे। अब हमको फ्लेम लो करना है और अच्छे से हम स्वीट पोटैटो को भून लेंगे। स्वीट पोटैटो भूनने में हमको थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए कढ़ाई में स्वीट पोटैटो अभी कितना ज़्यादा लग रहा है, लेकिन भूनते भूनते इतना कम हो जाएगा और स्वीट पोटैटो का हमारा कलर भी चेंज हो जाएगा। स्वीट पोटैटो भूनने में कम से कम ट्वेंटी मिनट लगे हैं। अब देखिए स्वीट पोटैटो का कलर भी हमारा चेंज हो गया है और क्वांटिटी भी कम हो गई है। दूसरी तरफ हमने सारा ड्राई फ्रूट्स कट कर लिया है, I mean crush कर लिया है। देखिए ड्राई फ्रूट्स हमारा कितना ज़्यादा लग रहा है। और अब चलिए फिर से स्वीट पोटैटो को हम अच्छे से भून लेते हैं। हमने फ्लेम लो ही रखा है। जो स्वीट पोटैटो हमारा कढ़ाई में चिपक रहा है उसको चारों तरफ से छुड़ाते भी रहना है। अब स्वीट पोटैटो हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम दूध डालेंगे। यहाँ पे हमने हाफ लीटर के करीब दूध लिया है। दूध को हमको थोड़ा सा गर्म कर लेना है, इसके बाद कढ़ाई में डालना है। और अब सेवन स्पून इसमें हम चीनी डाल देंगे।
या तो आप हाफ कप के करीब चीनी डाल सकते हैं। खीर हमारा मीडियम मीठा था। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो चीनी आप अपने हिसाब से बढ़ा के डाल सकते हैं। और इस वक्त फ्लेम हम लो रखेंगे और अच्छे से दूध और स्वीट पोटैटो को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। स्वीट पोटैटो को दूध में मिलने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, तो हमको धीरे धीरे स्वीट पोटैटो को दूध में मिलाते रहना है। और जो कढ़ाई के चारों तरफ स्वीट पोटैटो चिपक गया है उसको भी हमको निकालते रहना है। थोड़ी देर के बाद स्वीट पोटैटो मिल्क में अच्छे से मिल चुका है और अब स्वीट पोटैटो की खीर हमारी रेडी है। अगर आपको ज़्यादा थिक करना है तो थोड़ी देर आप गैस पे और रहने दें, लेकिन थोड़ी देर के बाद खीर हमारा गाढ़ा हो जाएगा। और अब लास्ट में हम इलायची पाउडर डालेंगे और ऊपर से कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। अगर आप सभी वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अब गर्मा गर्म Sweet Potato Kheer हमारा रेडी है। अगर आप सभी को रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye.